लिखें। Hi everyone. In this video we will be discussing the seventh chapter of First Flight English, which is Glimpses of India. इस चैप्टर के तीन पार्ट्स हैं। आज हम इसके पहले part a baker from Goa को डिस्कस करेंगे। This story is written by Lucio Rodrigues. ये बेसिकली एक पेन पोर्ट्रेट है। पेन पोर्ट्रेट का मतलब किसी भी इंसान या किसी कम्युनिटी के बारे में इनफॉर्मल डिस्क्रिप्शन देना। उस डिस्क्रिप्शन में हम सभी चीज़ें इंक्लूड करेंगे, जैसे कि age, gender, lifestyle, appearance, traditions, customs, जो भी कोई इंसान या कम्युनिटी फॉलो कर रही है। पेन पोर्ट्रेट, देखिए पोर्ट्रेट का मतलब होता है तस्वीर, बाय पेन वी राइट। तो रिटन फॉर्म में किसी भी इंसान का, कम्युनिटी का या किसी भी चीज़ का डिस्क्रिप्शन देना, जैसे कि वो असलियत में थे या हैं, पेन पोर्ट्रेट कहलाता है। So this is basically a pen portrait of traditional Goan baker. तो एक समय ऐसा था जब Goa के ऊपर Portuguese का शासन था। जब भी कभी ऐसा होता है कि एक कम्युनिटी को, स्टेट को कोई और कम्युनिटी या स्टेट या कंट्री आके रूल ओवर करने लग जाती है, तो जो भी कंट्री रूल ओवर करती है उसके ट्रेडिशंस और कल्चर्स लोकल लोगों में फॉलो होने लग जाते हैं। आपने सुना होगा कि पहले चाय का कल्चर हमारे इंडिया में नहीं था, पर ब्रिटिशर्स के आने की वजह से चाय का कल्चर यहाँ पर फॉलो होने लगा। वही लोग अपने साथ चाय लेकर आए थे। तो जब भी ऐसा होता है कि एक कंट्री को कोई और आके रूल ओवर करता है, तो उस इंसान के या फिर ग्रुप ऑफ पीपल के जो भी ट्रेडिशंस और कस्टम्स होते हैं वहाँ के लोकल लोगों में फैल जाते हैं। वैसा ही हुआ कुछ Goa में। Portuguese लोग आए Goa के ऊपर शासन करने के लिए, तो Portuguese का जो ब्रेड का कल्चर था वो Goa के लोकल लोगों में फैल गया। Goa में भी ब्रेड बहुत ज़्यादा पसंद किया जाने लगा। वहाँ पर जो ब्रेड बनाता था उसे baker बोला है और Goa की लोकल लैंग्वेज में उसे Paders कहकर बुलाया जाता था। Portuguese अब Goa से जा चुके हैं, पर वो Goa में जो ब्रेड बनाने का कल्चर है वो आज तक मौजूद है। ये पूरी स्टोरी baker और बेकिंग के अराउंड रिवॉल्व कर रही है कि पुराने समय में baker की कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस थी और आज के समय में भी Goa के हर एक गांव में baker की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है।
Our elders are often heard reminiscing nostalgically about those good old Portuguese days, the Portuguese and their famous loaves of bread. Reminiscing nostalgically का मतलब है अपने बीते दिनों को याद करना। और यहाँ पर लोव जो लिखा है L O A V E S loaves is basically the plural form of loaf. Loaf का मतलब होता है ब्रेड का एक बड़ा सा पीस जिसको कि बेक किया जाता है और फिर उसको स्लाइस कर करके छोटी छोटी ब्रेड्स बनाई जाती हैं, तो वो बड़ा टुकड़ा लोफ या लोव कहलाता है। तो आज भी Goa के जितने भी एल्डर्स हैं उनको आप पुराने बीते Portuguese दिनों को याद करते हुए देख सकते हैं। वो अभी भी Portuguese दिनों को याद करते हैं, Portuguese के जो bread loaves इतने ज़्यादा फेमस थे उन्हें याद करते हैं। Those eaters of loaves might have vanished, but the makers are still there. Vanish मतलब होता है गायब होना। तो जो ईटर्स थे ब्रेड लोव्स के, जो ब्रेड लोव्स खाया करते थे, वो शायद अब नहीं रहे। Portuguese लोगों की बात करी जा रही है यहाँ पर। तो जो ईटर्स थे ब्रेड के वो शायद अब नहीं रहे, पर ब्रेड बनाने वाले आज भी Goa में मौजूद हैं। We still have amongst us the mixers, the moulders and those who bake the loaves. आज भी Goa में mixers, moulders और वो लोग प्रेजेंट हैं जो ब्रेड को बेक किया करते थे। यहाँ पर mixers कौन हैं? देखिए, ब्रेड डो बनाने के लिए ब्रेड में जितने मतलब आ, उस आटे में जितने भी इंग्रेडिएंट्स मिलाए जाते हैं, ये जो भी मिलाने का काम करता है वो मिक्सर करता है। मोल्डर कौन है? जो मिक्स होके आटा बन गया, जो डो तैयार हो गया, उसको शेप देने का काम moulders करते हैं। और उस शेप दिए हुए डो को भट्टी में या furnaces में डालने का जो काम है, उसे बेक करने का जो काम है, वो bakers करते हैं। तो जो भी ब्रेड खाने वाले लोग थे या ब्रेड का कल्चर जो लोग लाए थे वो तो अब नहीं है, पर अभी भी Goa में mixers, moulders और bakers प्रेजेंट हैं। Those age old time tested furnaces still exist. Furnace क्या होता है? फर्नेस होता है भट्टी जिसमें कि ब्रेड को बनाया जाता है।
तो समय को मात देते हुए जितनी भी वो भट्टियाँ थीं वो आज भी Goa में मौजूद हैं जो पुराने Portuguese समय में हुआ करती थी। The fire in the furnaces has not yet been extinguished. उन furnaces में जो आग थी, उन भट्टियों में जो आग थी, वो आज तक जल रही है। बहुत ब्यूटीफुल लाइन है, इसका बहुत गहरा मतलब है। भट्टियों में आग आज भी जल रही है का मतलब है Portuguese समय से वो आग अभी तक जल रही है। Portuguese समय में भी ब्रेड बना करते थे और अभी भी ब्रेड बन रहे हैं, वो भट्टी अभी तक बंद नहीं हुई, मतलब ब्रेड का क्रेज़ अभी भी Goa में मौजूद है। The thud and jingle of traditional baker's bamboo heralding his arrival in the morning can still be heard in some places. Heralding का मतलब होता है अनाउंसिंग। baker जब भी सुबह सुबह आता था वो अपने bamboo को ज़मीन पर ज़ोर से पटकता था और उसके bamboo में से कुछ जिंगलिंग साउंड भी आता था। क्या पता कोई इंस्ट्रूमेंट होगा उसके पास। तो आज भी वो आवाज़ Goa के बहुत सारे गांवों में सुनी जा सकती है। Maybe the father is not alive but the son still carries on the family profession. क्या पता फादर जिंदा ना हो पर फादर के फैमिली profession जो कि है बेकिंग का, उसको उनका बेटा कैरी कर रहा है। मतलब जनरेशन बाय जनरेशन ये ब्रेड बनाने का कल्चर फॉलो किया जा रहा है। These bakers are even today known as Paders in Goa, और आज भी Goa में bakers को पेडर कहकर बुलाया जाता है। During our childhood in Goa, the baker used to be our friend, companion and guide. अब हमारी स्टोरी के जो नैरेटर हैं वो अपने बचपन के दिनों के बारे में डिस्क्राइब कर रहे हैं कि उनके बचपन में, अ, baker की क्या भूमिका रही और क्या इम्पोर्टेंस रही। नैरेटर बोल रहे हैं कि जब हम छोटे थे तो baker हमारा फ्रेंड, कंपेनियन और गाइड हुआ करता था। He used to come at least twice a day. Once when he set out in the morning on his selling round and then again when he returned after emptying his huge basket. Narrator बता रहे हैं कि baker से हमारी अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी। वो दिन में दो बार तो कम से कम हमें मिलता ही था। एक बार सुबह जब वो अपने बड़े से बास्केट में खूब सारा ब्रेड भरकर उन्हें बेचने निकलता था और शाम के वक्त जब वो अपनी पूरी टोकरी जो ब्रेड से भरी हुई थी उसको खाली करके वापस आ रहा होता था। The jingling thud of his bamboo woke us up from sleep and we ran to meet and greet him.
नैरेटर बता रहे हैं कि जो baker के bamboo का आवाज़ आता था रोज़ सुबह, उसे सुनकर ही बच्चे अपनी नींद से उठकर भाग कर baker के पास जाते थे। Why was it so? Was it for the love of loaf? Not at all. अब नैरेटर खुद से ही सवाल पूछ रहे हैं और खुद ही उनका जवाब दे रहे हैं। वो पूछ रहे हैं कि जो हम भाग कर हर रोज़ सुबह baker के पास जाते थे, क्यों जाते थे? हम ब्रेड लोव इतना ज़्यादा पसंद करते थे क्या? फिर नैरेटर ने इसका जवाब खुद ही दे दिया कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। The loaves were bought by some Pasquin or Bastine, the maid servant of the house. What we longed for were those bread bangles which we chose carefully. Sometimes it was sweet bread of special make. Narrator बता रहे हैं कि हमें ब्रेड लोव्स का कोई क्रेज़ नहीं था, हमें क्रेज़ तो था ब्रेड बैंगल्स का जो baker स्पेशली बच्चों के लिए लाता था। ब्रेड लोव्स का हमें कोई क्रेज़ नहीं था, वो तो घर के मेड या फिर सर्वेंट्स कलेक्ट कर लेते थे, हम तो जाते थे अपनी ब्रेड बैंगल्स के लिए। ब्रेड बैंगल्स क्या है? Bread in the shape of bangle. वो कभी कभार मीठा ब्रेड होता था जिसको स्पेशली baker बच्चों के लिए बनाया करता था। The baker made his musical entry on the scene with jhang jhang sound of his specially made bamboo staff. तो baker अपनी म्यूजिकल एंट्री किया करता था उसके bamboo में, या फिर यूँ कहें कि bamboo से बना हुआ एक स्पेशल इंस्ट्रूमेंट था जिससे कि झंग झंग की आवाज़ आती थी। हर सुबह baker इसी आवाज़ के साथ villages में जाया करता था। One hand supported the basket on his head and other banged the bamboo on the ground. एक हाथ से baker अपने सर पे रखी हुई बास्केट को सहारा दिया करता था और दूसरे हाथ से bamboo को ज़मीन पर ज़ोर से मारा करता था। He would greet the lady of the house with good morning and then placed his basket on the vertical bamboo. घर की जो फीमेल हुआ करती थी उन्हें baker हर रोज़ सुबह गुड मॉर्निंग विश किया करता था और उसके बाद अपने bamboo को वर्टिकली खड़ा करके उसके ऊपर baker अपनी टोकरी रख दिया करता था। We kids would be pushed aside with, with mild rebuke and the loaves would be delivered to the servant. Rebuke मतलब होता है डांट के, फटकार के। बच्चों को जब भी baker आता था साइड कर दिया जाता था और जो ब्रेड लोव्स थे उन्हें घर के सर्वेंट को दे दिया जाता था, पर बच्चे भी हार मानने वालों में से नहीं थे। But we would not give up. We would climb a bench or a parapet and peep into the basket somehow.
बच्चों को साइड कर दिया जाता था पर बच्चे मानते नहीं थे। कैसे ना कैसे करके बेंच पे चढ़ के कहीं ना कहीं से वो बास्केट में झांक कर देख लिया करते थे। I can still recall the typical fragrance of those loaves. Narrator यहाँ पर बता रहे हैं कि मुझे आज भी उस ब्रेड की भीनी सी खुशबू याद है। Loaves for the elders and the bangles for the children. Bread loaves elders के लिए आया करते थे और ब्रेड बैंगल्स बच्चों के लिए। Then we did not even care to brush our teeth or wash our mouths properly. And why should we? Who would take the trouble of plucking the mango leaf for the toothbrush? And why was it necessary at all? The tiger never brushed his teeth. Hot tea could wash and clean up everything so nicely after all. तो नैरेटर यहाँ पर बता रहे हैं कि एक बार हमें ब्रेड बैंगल मिल जाता था तो हमें कोई परवाह नहीं है कि हमने अपना मुंह धोया है या नहीं, ब्रश किया है कि नहीं, और हम करें भी क्यों। गरम गरम चाय तो पूरे मुंह को बहुत अच्छी तरह से साफ कर देती है। Marriage gifts are meaningless without the sweet bread known as bol, just as a party or a fest loses its charm without bread. यहाँ पर, अ, Goa में ब्रेड की इम्पोर्टेंस बताई जा रही है कि Goa में जितनी भी शादियाँ हुआ करती थी ब्रेड के बिना बिल्कुल मीनिंगलेस हैं। शादियों में एक मीठी ब्रेड हुआ करती थी जिसको बोल कहा जाता था, उसकी प्रेजेंस बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। किसी भी पार्टी, किसी भी फंक्शन में ब्रेड के बिना सब कुछ अधूरा अधूरा सा लगता था। Not enough can be said to show how important a baker can be for a village. शब्दों में बिल्कुल बयान नहीं किया जा सकता कि एक गांव के लिए baker कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। The lady of the house must prepare sandwiches on the occasion of her daughter's engagement. Cakes and bolinhas. Bolinha are basically coconut cookies, are a must for Christmas as well as other festivals. Thus, the presence of baker's furnace in village is absolutely essential. किसी भी फेस्टिवल में, किसी भी शादी में स्वीट ब्रेड बोल के बिना शादी बिल्कुल अधूरी लगती थी। अगर किसी लड़की की एंगेजमेंट है या शादी है तो उसकी मदर सैंडविचेस प्रिपेयर किया करती थी, which is also made from bread. Cakes, bolinhas, coconut cookies, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे क्रिसमस के लिए और बाकी अदर फेस्टिवल्स के लिए भी। तो अब हमें समझ आ रहा है कि एक Goa में हर एक गांव में baker होना कितना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, उसकी फर्नेस होना कितना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। The baker और bread seller of those days had a peculiar dress known as kabai.
उन दिनों में जो ब्रेड सेलर हुआ करते थे या baker हुआ करते थे, उनकी प्रॉपर ड्रेस होती थी जिसको कबई बोला जाता था। ये उन दिनों क्या है? उन दिनों मतलब Portuguese दिनों में। It was a single piece long frock reaching down to the knees. In our childhood, we saw bakers wearing a shirt and trousers which were shorter than the full length uh, and longer than the half pants. Portuguese समय में bakers की एक प्रॉपर ड्रेस हुआ करती थी जिसको कबई कहा जाता था। वो एक वन पीस टाइप की फ्रॉक हुआ करती थी जिसकी नी तक लेंथ होती थी। पर जो हमारे नैरेटर हैं उनके बचपन में ऐसा कोई ड्रेस कोड नहीं हुआ करता था। उस समय में bakers शर्ट और ट्राउज़र्स पहना करते थे जो शॉर्ट शॉर्ट्स जो होते हैं मतलब नी लेंथ के ट्राउज़र से थोड़ा सा नीचे और फुल लेंथ से थोड़ा सा छोटे हुआ करते थे। आज भी अगर कोई वैसी पैंट पहन ले या वैसे ट्राउज़र्स को वेयर कर ले तो उसको Paders बोल दिया जाता है, baker बोल दिया जाता है। The baker usually collected his bills at the end of the month. Monthly accounts used to be recorded on some wall in pencil. Baker पूरे महीने पूरे गांव में ब्रेड बांटा करता था, हर एक घर में ब्रेड बांटा करता था और वो पैसे मंथ के एंड में लिया करता था। और ये जो भी रिकॉर्ड होता था इसको किसी भी घर की दीवार पर पेंसिल से लिखा लिखा जाया करता था। Baking was indeed a profitable profession in the old days. The baker and his family never starved. Starve का मतलब होता है भूखा मरना या तरसना खाने के लिए। बेकिंग पुराने समय में बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल profession था। Baker की फैमिली मेम्बर्स और या baker खुद कभी किसी भी चीज़ के लिए तरसे नहीं, उनके घर में कभी खाने पीने की कोई कमी नहीं हुई। He, his family, his servants always looked happy and prosperous. Baker और उसके फैमिली मेम्बर्स, उसके सर्वेंट्स सब हमेशा खुश खुशहाल लगा करते थे। Their plump physique was an open testimony to this. Plump physique मतलब एक अच्छी खासी मोटी ताज़ी बॉडी। उनके प्लम्प फिजिक को देखकर पता लगाया जा सकता है कि उनके पास खाने पीने की कोई कमी नहीं थी। Even today any person with jackfruit like physical appearance is easily compared to a baker. आज के दिन में भी अगर कोई प्लम्प फिजिक वाला इंसान Goa में दिख जाता है तो उसे baker बोल दिया जाता है। और इसी के साथ हमारा ये लेसन यहाँ पर ख़त्म होता है।
तो हमने जाना इस चैप्टर में पुराने Portuguese समय में baker की कितनी इम्पोर्टेंस थी। जो हमारे नैरेटर हैं, जब वो छोटे थे तब baker की कितनी इम्पोर्टेंस थी और क्या-क्या इंसिडेंट्स थे उनके बचपन में baker के साथ, या क्या-क्या मेमोरीज थी, उन सब के बारे में हमने जाना। फिर हमने ये देखा कि baker अपनी एंट्री किस तरह से किया करता था और किस तरह से वो बच्चों के लिए स्पेशली ब्रेड बैंगल्स और एल्डर्स के लिए bread loaves लाया करता था। उनकी ड्रेस के बारे में हमने जाना Portuguese समय में bakers की क्या ड्रेस कोड हुआ करता था और जब हमारे नैरेटर छोटे थे तब bakers क्या पहनते थे और आज के समय में भी baker की क्या इम्पोर्टेंस है। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। I hope चीज़ें आपको समझ आई हों। आपसे मुलाकात होगी ऐसे ही किसी और चैप्टर की एक्सप्लेनेशन में। आपके जो भी राय हो या किसी भी चैप्टर की एक्सप्लेनेशन आप चाहते हो उसे कमेंट सेक्शन।